नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो क्वेरी है पहले उसका आंसर देने के बाद ओवरऑल Palm रीडिंग पर आएंगे। तो पहला प्रश्न आपका ये है कि कनाडा का जो पीआर है वो डेढ़ साल से अटका हुआ है, तो इसके चांसेस कब तक हैं पूरे होने के? तो जब भी लाइफ लाइन से किसी भी तरह की progress लाइन निकलती है, यानी ऊपर की तरफ इस प्रकार की रेखाएं जब उठती हैं, तो ये इस बात को इंश्योर करता है कि इस पर्टिकुलर पीरियड में आपकी लाइफ में जिस भी प्रकार के आप एफर्ट डालते हैं उसमें आपको सफलता निश्चित मिलेगी और आपके द्वारा किया गया मेहनत, कर्म, प्रयत्न, प्रयास बेकार नहीं जाएगा। इसके पहले आपको उम्र तकरीबन यहाँ पर 22 से 23 के बीच में सफलता अपने मेहनत कर्म से मिली थी। उसके बाद में 26 और 27 के एज में भी मिली थी। अब जो ये रेखा अवेलेबल है थर्ड वन, ये अवेलेबल है आपको करेक्ट 34 के एज में। तो मोस्ट प्रोबेबली इस साल एंड तक आते आते आपका जो पीआर है वो क्लियर होने के चांसेस यहाँ पर कंफर्म दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर जब ये progress लाइन निकली है उसके बाद में आपकी जो लाइफ लाइन की क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा सुधरी है। पहले की लाइफ लाइन में देखेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पर फैलाव है जो जीवन में संघर्ष या अनसेटिस्फेक्शन को या अननेसेसरीली स्ट्रगल्स को इंडिकेट कर रहा है। लेकिन 34 के बाद का जो पीरियड है उसमें लाइफ लाइन की क्वालिटी बहुत इंप्रूव हुई है और बहुत स्मूथली ये बाहर की तरफ झुक गई है। तो ये परमानेंट रेसिडेंस होने के चांसेस को या बर्थ प्लेस से दूर सेटल्ड होने के कंफर्म योगों को इंडिकेट करता है। दूसरा, जब किसी के हथेली में moon Luck line होती है जो सीधे सैटर्न को कनेक्ट कर जाए, तो चंद्र का स्वभाव है बाहरी दुनिया लोगों के बारे में बताना, और चंद्र यहाँ पर कारक होता है मन का। तो मन का सारा काम हो जाता है लेकिन आपका कोई काम एक प्रयत्न या प्रयास में नहीं होता है। रीज़न उसके पीछे सिंपल यही है कि आड़ी रेखा सैटर्न पर अवेलेबल है, जिसके कारण हर काम के बीच में रुकावट, अड़चन, बाधा आ जाती है। इसके अलावा moon पर तिल भी है, तो ये थॉट को ऑर्गेनाइज नहीं होने देता है। मल्टीपल थॉट प्रोसेस होती है, मल्टीपल लाइफ में चेंजेस करने का मन होता है, क्योंकि मन जो है यहाँ पर भटक जाता है, मन नकारात्मक हो जाता है, क्लोज रिलेशन से धोखा भी मिलता है, ऐसा लगता है कि कोई चीट ना कर जाए, अननेसेसरीली फियर इस कंडीशन में पाई जाती है। तो यहाँ पर सैटर्न एंड आपको moon रेमेडी करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि इन दोनों ने मिलकर ब्लॉकेज कर रखा है आपके लाइफ में। जैसे कि moon कारक है फॉरेन का, तो फॉरेन से लाभ नहीं मिल पा रहा है, फॉरेन में सेटलमेंट नहीं हो पा रहा है, मन का बहुत अधिक काम नहीं हो पा रहा है। आपके पास रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं है, क्योंकि लक भी अच्छा है, जुपिटर भी बहुत अच्छा है, जो घर परिवार से बहुत ज़्यादा समृद्ध या सक्षम व्यक्तित्व को दर्शा रहा है। इवन गार्डियन एंजल लाइन भी है जो अदृश्य शक्ति को दर्शाती है। इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है ईश्वर का या दूसरों का, लेकिन मन के मुताबिक काम नहीं हो पा रहा है। तो सिर्फ इस, इन दोनों के कारण इसका आप रेमेडी करिए। आपके जितने भी बाउंडेशंस हैं, रिस्ट्रिक्शंस हैं, रुकावटें हैं वो सब के सब यहाँ पर निश्चित रूप से ख़त्म हो पाएगी। वैसे लक की स्थिति बहुत अच्छी दिख रही है क्योंकि इसमें moon का जो कनेक्शन है ऊपर से मरकरी का कनेक्शन आ रहा है, तो यह अर्निंग कैपेबिलिटी और किसी भी चीज़ में बहुत ज़्यादा स्पेशलिस्ट होने जैसे योगों को निर्मित कर देता है। इसीलिए यह मनी ट्रायंगल भी बन गया, जिसके कारण पैसा अच्छे आने के चांसेस हैं। तो लाइफ लाइन पे ही आते हैं, तो लाइफ लाइन में कॉम्बिनेशन ये देखेंगे कि बहुत सारी स्ट्रेस लाइन आ रही है, लेकिन अब ज़्यादा प्रभाव नहीं कर पाएगी थर्टी फोर के एज में। आपके जीवन में लास्ट जो स्ट्रगल रहेगा पार्टनर के रिगार्डिंग वो थर्टी फोर तक ही है। थर्टी फोर के बाद में आपका मैरिज कंफर्म है, क्योंकि यहाँ पर जो यूनियन लाइन है वो सिंपल एक ही अवेलेबल है, लेकिन डिस्टेंस में ये अराउंड थर्टी फाइव का पीरियड इंडिकेट करती है। इसके पहले में कोई भी रेखा नहीं है। इसका सीधा मतलब है कि आपका अटैचमेंट हुआ ही नहीं किसी से अच्छा, क्योंकि जब भी सिंपल एक लाइन होती है यूनियन की तो ऐसे जातक सोलमेट को ढूंढते हैं, ना कि टेम्परेरी पार्टनर को या, या फिर डायरेक्टली अट्रैक्शन, ये सारी चीज़ें नहीं होता है। बहुत लोगों से जुड़ जाएंगे, उठ बैठ जाएंगे, लेकिन जो क्लोज कनेक्शन है वो नहीं हो पाया आपका यहाँ पर दिख रहा है। तो ये सीधे आपके मैरिज को ही थर्टी फाइव के एज में डिनोट कर रहा है। पार्टनर बहुत अच्छे मिलेंगे क्योंकि जुपिटर अच्छा है, सपोर्टिव लाइन एक्टिव है, तो लेट ही सही लेकिन आपके डिज़ायर सारे डेफिनेटली यहाँ फुलफिल हो पाएंगे, इसीलिए progress लाइन निकल रही है। तो सोलमेट बहुत अच्छे मिलेंगे आपको। यानी hastrekha में साफ साफ इस बात का जिक्र है और कंफर्म भी है ये बात कि जिसका एक यूनियन लाइन पाया गया है ऐसे जातक को ईश्वरीय कृपा से बहुत अच्छे पार्टनर मिलते हैं और बहुत अच्छा जो है कनेक्शन होता है, यानी ये पिछले जन्मों से कनेक्शन को भी इंडिकेट करता है, इसीलिए कोई दूसरा व्यक्ति आ नहीं पाता लाइफ में। इसके बाद यहाँ पर तीन प्रश्न और है कि विदेश में रहकर जॉब सफल होगा तो हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि moon Luck line है, जन्म स्थान से दूर ही ग्रोथ मिलता है। आप अपने बर्थ प्लेस पर रह लीजिए, आपका डिक्लाइन जो है लाइफ स्टाइल होना शुरू हो जाएगा, यानी सारी सुख रहेगी लेकिन मज़ा नहीं आएगा। जन्म स्थान से दूर गए, लोगों का भी सहयोग मिलेगा, एनवायरनमेंट भी अच्छा मिलेगा और ग्रोथ भी अच्छी होगी। पढ़ाई आगे करने के पूरे चांसेस आपके हथेली में हैं, क्योंकि जो माइंड लाइन है उसको कनेक्शन मिल गया है एक सपोर्टिव माइंड लाइन का। तो जब भी ये डिक्लाइन होता है तो रिसर्च सेक्टर में ले जाता है या डीप जो है नॉलेज यहाँ पर यह देता है। तो हंड्रेड परसेंट स्टडी भी आपकी ज़्यादा रहेगी और संपत्ति बढ़ेगी या घटेगी तो बढ़ेगी। रीज़न उसके पीछे सिंपल इतना है कि लाइफ लाइन का फॉर्मेशन देख लीजिए, आपकी लाइफ लाइन का फॉर्मेशन यहाँ तक कितना ज़्यादा बिखरा हुआ है, लेकिन इसके बाद में धीरे धीरे ये बहुत स्मूथ होता जा रहा है और अराउंड थर्टी एट के एज तक आते आते तक तो पूरा का पूरा लाइफ लाइन सुधर गया। तो ये साफ साफ दर्शा रहा है कि बहुत luxury luxurious life style and comforts आपके लाइफ में अच्छा रहेगा और मेंटल पीस भी रहेगा, क्योंकि माइंड लाइन बहुत स्मूथ है।
यहाँ पर वो क्या गया है कि जो हार्ट लाइन है उसका कनेक्शन मंगल से हो गया है, तो ये मांगलिक बना देता है। तो इस कंडीशन में कुंडली मिलान करके मैरिज करना होता है और नॉर्मली ये 28 के एज के बाद में ये वैलिड नहीं होता इतना ज़्यादा, तो टेंशन वाली बात नहीं है। दूसरा, ये एग्रेशन ख़राब देता है। एग्रेशन में और जल्दबाजी में आप अपना सारा काम बिगाड़ेंगे। तो इस कंडीशन में हनुमान चालीसा आप कर सकते हैं, नीम का पेड़ लगा सकते हैं, रोज़ जो है गर्म पानी पीकर अपने दिन की शुरुआत कर सकते हैं, अंगारक जो है यहाँ पर देवता की पूजा करा सकते हैं। ये सारे काम से आपका मंगल का जो स्ट्रेंथ है वो अच्छा होगा, यानी मंगल की जो एनर्जी पॉजिटिव होगी, ये जो फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन, एग्रेशन और एकदम झटके से बहुत जल्दी प्लानिंग करना या चेंजेस करना या स्ट्रेस आना, ये सारी चीज़ें ख़त्म होगा, एनर्जी का सही यूटिलाइजेशन हो पाएगा। बस इतने से रिस्ट्रिक्शन है, moon, सैटर्न एंड मार्स, बस ये तीन रिस्ट्रिक्शंस दे रहे हैं आपके Palm में। बाकी कोई भी कमी या कोई स्ट्रगल स्ट्रेस नहीं है। और आगे का फ्यूचर करियर के हिसाब से, अर्निंग के हिसाब से, कंफर्ट्स के हिसाब से बहुत ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि Luck line का ही फॉर्मेशन देखिए कितनी धुंधली चल रही है, उम्र अराउंड थर्टी टू के आसपास तक, और थर्टी टू के बाद कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लाइन हो गई है। तो यानी मेहनत भी बढ़ेगा, फोकस भी बढ़ेगा और हैप्पीनेस भी बढ़ेगा। अब यहाँ पर आते हैं ओवरऑल Palm के एनालिसिस के अतिरिक्त, तो देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ Palm के कंपैरिजन में शॉर्ट है। ये एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी या हड़बड़ी किस्म के नेचर को दर्शाता है और इस कंडीशन में इंस्टेंट डिसीजन लेना, अपने थॉट्स पर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना, ये सब बेसिक नेचर में होता है। पेशेंस कम होता है, किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है। बिना सोचे समझे अचानक से निर्णय लेने पर नुकसान होगा। आप जैसे जातकों के अंदर बेसब्री बहुत हो जाती है। कोई भी काम बिना सोचे समझे या दूरदर्शिता रख ना करें। लिटिल फिंगर की जो लेंथ है तकरीबन थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर से शॉर्ट है, तो इस कंडीशन में किसी भी प्रकार का डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग को अच्छे से मेंटेन करके रखें, क्योंकि ये सारी चीज़ें गुम हो सकती हैं। बचपन में आपको स्टेज फियर रहा था, आपको बार्गेनिंग करते नहीं आता है, ये सब कारक होता है लिटिल फिंगर का। इसलिए इस कंडीशन में ऑनलाइन शॉपिंग करना ही ज़्यादा ठीक रहेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। और बिना सोचे समझे या आधे अधूरे ज्ञान या फिर ह्यूमर्स के अतिरिक्त कोई भी काम मत करेगा, उसमें नुकसान आपको होगा। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर के लिए फर्स्ट फिंगर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकर बनाता है। जीवन में कभी किसी प्रकार की जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटते, इनफैक्ट बहुत कम उम्र से अपनी जिम्मेदारी ले लेते हैं। किसी के सामने हाथ फैलाना, मदद मांगना बहुत शर्म आता है आप जैसे जातकों को, क्योंकि सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा आप जैसे जातकों का बढ़ जाता है। कई मरतबा लोग समझ सकते हैं कि आपके अंदर ईगो है, ईगो नहीं है, आप अपने काम में बहुत बिजी रहते हैं।
फिंगर में सीधी खड़ी रेखाएं फ्रेंडली नेचर देती है, परंतु आड़ी रेखा बार बार रिश्तों में अनबन मतभेद देती है, क्योंकि आप अपने पार्टनर में बहुत परफेक्शन, दोस्त यार, कलीग्स में बहुत परफेक्शन ढूंढते हैं। रीज़न उसके पीछे ये तिल भी है। अगर ये तिल है तो बहुत नेगेटिव होता है, क्योंकि moon पे तिल होना यानी लाख अच्छा हो एक बुरा हो तो सिर्फ वो बुरा ही लेकर के आप बैठ जाएंगे या नेगेटिव थॉट लेकर के। इसीलिए तो शुक्र के ऊपर आपके आड़ी रेखाएं बहुत ज़्यादा जो अननेसेसरीली स्ट्रेसेस को इंडिकेट करता है। जो व्यक्ति जैसा उसको वैसा एक्सेप्ट अगर करने लग गए, ग्रेटिट्यूड अपने लाइफ में अप्लाई करने लग गए और बहुत ज़्यादा परफेक्शन ना ढूंढना या फिर लोगों के साथ सहानुभूति जो है बिठा करके चलना या लोगों को थोड़ा सा अवसर देना दूसरों को कि चलो ठीक है गलती हुई तो उसको सुधार लेंगे, यानी किसी भी तरह से स्ट्रेस ना लेना, आपको शुक्र बहुत अच्छा करेगा। और शुक्र जैसे ही अच्छा हुआ तो जीवन में peacefulness, happiness and love, affection, attraction, romance, ये पांचों चीज़ें आपके लाइफ में झटके से बढ़ेगी, क्योंकि आपका शुक्र है अच्छा लेकिन इतनी आड़ी रेखाओं ने इसको ब्लॉक कर रखा है। इसके अलावा फिंगर के जो यहाँ पर आपके नोट्स हैं ये डेवलप क्लियर कट नहीं है, तो इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है डिसीजंस लेने में। दूसरों से एडवाइस या गाइडेंस डायरेक्टली या इनडायरेक्टली लेते हैं लेकिन उस पर भी अमल नहीं करते, क्योंकि बहुत ज़्यादा इस कंडीशन में कंफ्यूजिंग माइंडसेट होता है, क्योंकि परफेक्शन की चाहत बहुत होती है। इसीलिए आपके सन माउंट के ऊपर देखेंगे तो बहुत सारे फॉर्मेशन है, जैसे स्टार के फॉर्मेशंस अवेलेबल हैं, इसके अलावा कुछ ट्रायंगल हैं, बायफोर के साइन हैं। किसी भी पर्वत पे ज़्यादा चिन्ह होना अच्छा होता ही नहीं, क्योंकि ऐसे जातकों के अंदर अच्छी क्वालिटीज़ इतनी ज़्यादा हो जाती हैं या फिर उस ग्रह को इतनी पावर मिल जाती है कि वो अपने सही यूटिलाइजेशन नहीं कर पाते हैं। तो आपका सन बता रहा है कि आपके अंदर योग्यता बहुत है, लेकिन उस योग्यता के बावजूद भी यूटिलाइजेशन सही से नहीं हो पा रहा, जिसके कारण कॉन्फिडेंस कम हो गया आपका, इसीलिए आपका सन माउंट दब गया। इन सब के पीछे अगर रीज़न देखेंगे वैलिड तो सैटर्न का आड़ा रेखा, आड़ी रेखा है, क्योंकि सैटर्न की आड़ी रेखा मूड स्विंग्स देती है, इमोशंस फीलिंग्स में इमीडिएट फ्लक्चुएशंस होते हैं। अब जैसे आपकी हार्ट लाइन सीधे जा रही है जो pure workaholic practical logical nature देती है और ऐसे ज़्यादा अपने काम को ज़्यादा तवज्जो देते हैं, लेकिन ऊपर की तरफ जाने वाली रेखा इमोशनल बनाती है, एकदम भीड़ से अलग रहेंगे और एकदम से लोगों की सहानुभूति की ज़रूरत पड़ जाती है। फिर नीचे की तरफ जाने वाली रेखा एकदम से एग्रेशन देती है। कुछ दिक्कत नहीं है इस कंडीशन में मेडिटेशन करना, प्राणायाम करना, जॉगिंग करना, टहलना, सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठना, मंदिर विजिट रेगुलर बेस्ड करते रहना, किसी भी प्रकार का रिचुअल फॉलो करना सैटर्न को बहुत सही कर देता है। सिर्फ यही रेमेडी और कोई रेमेडी नहीं है इसमें। इतना ही अगर आपने कर लिया, आपको विद इन यानी कपल ऑफ डेज में ड्रास्टिक चेंज अपने लाइफ स्टाइल में दिखेगा, और उसमें दिखे भी या ना दिखे लेकिन आप खुश रहना शुरू हो जाएंगे।
फेलेंजेस की स्थिति या इंटरनल मार्स की स्थिति सामान्य है। आपको अपने हेल्थ के ऊपर भी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हल्का सा आपका जो अंदरूनी मंगल है वो दब रहा है, और जब भी ये दबता है तो रोग प्रतिरोधक क्षमता कम कर देता है, या फिर ऐसा जातक फिजिक्स पे अपना ध्यान नहीं दे पाते। तो हेल्थ के ऊपर ध्यान रखेंगे तो सैटर्न ऑब्वियस अच्छा होगा, मंगल भी अच्छा होगा, तो एनर्जी सही जगह यूटिलाइजेशन आपकी हो पाएगी। थंब का साइज शॉर्ट है लेकिन स्ट्रांग है, यानी स्ट्रेट है, तो ऐसे जातक टू द पॉइंट बात करने वाले होते हैं, ऐसे जातक मुंह पर कहने वाले होते हैं। लिटिल फिंगर डेफिनेटली शॉर्ट है, जो कई मरतबा समय पर अपनी बात नहीं कहने देता, हिचकिचा जाते हैं, लेकिन जब थंब एकदम स्ट्रेट हो तो अपने बातों से हटते नहीं हैं, यानी पलटते नहीं हैं। तो ये थोड़ा सा अड़ियल, ज़िद्दी, हठी किस्म का व्यक्तित्व तो यहाँ पर दे रहा है, और शॉर्ट थंब होने के कारण इमीडिएट ड्रास्टिक चेंजेस करना प्लानिंग में, डिसीजंस में, आदत में होता है। यव का चिन्ह आपके हथेली में है, बहुत रेयर ये पाया जाता है। ओपन हो कोई इशू नहीं है, ओपन होने से पैसा नहीं रुक पाता, बट इतना भी यव का चिन्ह होना बहुत आलीशान घर का सुख दे देता है। किसी भी प्रकार के सुख सुविधा समृद्धि में कमी होती नहीं। आंख बंद करके जिसके भी हाथ में यव का चिन्ह है उनका लाइफ कभी खराब हो ही नहीं सकता। कंफर्ट्स के हिसाब से आंख बंद कर ये बात कह देना चाहिए किसी को भी, अगर किसी के फैमिली मेम्बर में किसी के हाथ में यव का चिन्ह दिख रहा है तो। फर्स्ट फेलेंज के ऊपर आप देखेंगे बारीकी से तो आपको यहाँ पर आड़ी रेखाएं दिखेगी। जो व्यक्ति हाइपरटेंशन या वरीज अननेसेसरीली करते हैं उनके फर्स्ट फेलेंज पर आड़ी रेखा ऐसी आती है। धन के लिए हालांकि ये अच्छा सूचक होता है क्योंकि धन ठीक रहता है, परंतु ये चिंता बेफिजूल की कर जाते हैं। इन सब चीज़ों से थोड़ा सा आपको बचना चाहिए। और यहाँ पर बहुत बड़ा आइलैंड का फॉर्मेशन है, तो इस कंडीशन में बेबी गर्ल के चांसेस अच्छे दिखाई पड़ते हैं, baby boy then baby girl. लेकिन ये कंफर्म एक हाथ देख करके नहीं किया जाता कभी। Palm का जो साइज़ है वो स्क्वेरिश है, हार्ड वर्किंग नेचर देता है। शारीरिक हो या मानसिक, मेहनत में ऐसे ज़्यादा पीछे नहीं हटते हैं। बहुत ज़्यादा सराउंडिंग से, सिचुएशन से इन्फ्लुएंस नहीं होती, ये स्टेबल पर्सनैलिटी का एक साइन है। हाँ, यहाँ की आड़ी रेखा मूड स्विंग इंटरनली दे सकता है, यहाँ पर तिल नेगेटिव थॉट दे सकता है, बट इस प्रकार का Palm का साइज़ इस बात को कंफर्म करता है कि आप जो भी टारगेट अपने हाथ में लेंगे वो जब तक फुलफिल ना हो तब तक उसको छोड़ेंगे नहीं। तो ये कॉम्बिनेशन अच्छा है, इसी कारण से आपकी Luck line कंटिन्यू सैटर्न तक पहुंची है, जो कंफर्म करती है कि जीवन में जो भी डिज़ायर एम्बिशन है आपका वो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म होगा। जुपिटर माउंट आपका अच्छा है, बहुत बेहतरीन स्पेस ले रहा है। ये सैटर्न के दबाव के कारण जुपिटर थोड़ा एफ्लिक्शन में आया है, जिसके कारण ये मैरिज में डिले करा रहा है।
बट आपका जुपिटर अच्छा है, मैरिड लाइफ क्वालिटी बहुत अच्छी रहेगी, सांसारिक पारिवारिक दाम्पत्य जीवन की स्थिति बहुत बढ़िया पाई जाती है। जितनी ज़्यादा progress line हो उतना ज़्यादा व्यक्ति एम्बिशियस हो जाता है, हाई थिंकिंग अप्रोच होता है, थिंकिंग डिज़ायर के रिगार्डिंग कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। आड़ी रेखा यहाँ पर धार्मिक बना देती है, जो है दयालु बनाती है, सात्विक बनाती है। ऐसे जातक जीव हत्या के विरुद्ध में भी पाए जाते हैं। तो ये कॉम्बिनेशन सत्कर्म आपको कराएगा और उसी कारण से आपका भविष्य जो है प्रोफेशन के हिसाब से, नॉलेज के हिसाब से, कंफर्ट्स लग्जरीज के हिसाब से, मैरिड लाइफ के हिसाब से ये अच्छा कर रहा है। सैटर्न के ऊपर सिर्फ तकलीफ यहीं से, बाकी अगर देखें हम सैटर्न को तो ये पाएंगे कि ये पर्वत की स्थिति सामान्य है और यहाँ पर जो अनदर लाइन से ये इसे ट्रस्ट वर्थी लाइन कहते हैं। ऐसी रेखा वाले जातक चाह करके भी किसी का बुरा नहीं कर पाते। रीज़न ये होता है ये न्यायप्रिय बनाता है, इसीलिए ओल्ड एज बहुत अच्छा हो जाता है क्योंकि शनि जो है ओल्ड एज के कारक हैं। ओल्ड एज बहुत कंफर्टेबल कर देते हैं और एट the end सभी चीज़ों से पीस या हैप्पीनेस या सेटिस्फेक्शन मिलता है। लूप ऑफ बारीकी से अगर आप पाएँ तो सीरियसनेस क्या करती है, भीड़ से अलग रहना, एकांत प्रिय किस्म का नेचर होना या सीरियसनेस रहते रहते आ जाना, ये कॉम्बिनेशन देता है। बीच की इन रेखाओं को एडवाइजर्स लाइंस कहते हैं, वैसे नॉलेज लाइन भी कहते हैं, दूसरों को सजेशंस अच्छे से दे पाते हैं। सैटर्न है या फिर जुपिटर के मिड में इस प्रकार की लाइन बहुत अच्छी मानी जाती है क्योंकि यह रेखा तथ्यों के साथ बात करने की युति को दर्शाता है। ऐसे जातकों में अंधभक्ति कभी नहीं आती, प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी हो जाती है। सन माउंट भले ही दबा हो लेकिन लाइंस अगर प्रोमिनेंट हो तो पिता का जो किरदार है जीवन में बहुत महत्वपूर्ण होता है या पिता का पोजीशन पावर अच्छा पाया जाता है। पिता के अच्छे कर्म के कारण भी ऐसे जातकों को ट्रायंगल रेक्टेंगल जैसे साइंस आते हैं जो लाइफ में प्रोटेक्शन देते हैं कि आपको कभी भी घर की, नाम इज्जत सम्मान की, काम की, ज्ञान की, पैसों की कोई भी कमी नहीं रहेगी। हाँ, ये बात अलग है कि योग्यता होने के बावजूद भी सेटिस्फैक्ट्री पोजीशन नहीं मिल पा रहा है आपको, बट वो भी आगे मिल जाएगा जैसे ही सैटर्न का एफ्लेक्शन कम होगा। यहाँ पर जब भी स्टार का फॉर्मेशन चाहे सन हो या सैटर्न हो देखने को मिलता है तो ऐसे जातक किसी कंपनी में बड़े पोजीशन अथॉरिटी या सीईओ लेवल तक के भी हो जाते हैं। तो यस, ये चांसेस बहुत हाई क्रिएट कर रहा है क्योंकि जुपिटर भी आपके सपोर्ट में टॉप पोजीशन एंड अथॉरिटी आपको 35 के एज के बाद में कंफर्मली मिलेगा। मरकरी माउंट के ऊपर एक से अत्यधिक रेखा लिटरेचर में बहुत अच्छा बना देती है। ऐसे बातक बहुत, ऐसे जातक बहुत साफ सुथरे शब्दों में अपने बात को कहने के आदी होते हैं, इसीलिए थंब भी एकदम स्ट्रेट था जो टू द पॉइंट बात जो है यहाँ पर करवा रहा है। ऐसा मरकरी कम्युनिकेशंस में डेवलपमेंट लागता है। फिंगर शॉर्ट है तो थोड़ा सा वो एरर देगा, हिचकिचाहट स्टार्टिंग में देगा, बट कोई बहुत मेजर इशू नहीं होता इसमें। अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी होती है, चेहरे की रौनक बढ़ जाती है, उम्र से कम दिखते हैं और वेल्थ की या फिर लोगों की या काम की, इन तीनों चीज़ों की कमी नॉर्मली लाइफ में नहीं होती है। हृदय रेखा के अंत में जब भी गोपुच की आकृति होती है तो गुड सेंस ऑफ ह्यूमर या फ्लर्टी रोमांटिक नेचर होता है। ज़्यादा लंबे समय तक दुखी नहीं रह पाते, कहीं ना कहीं अपनी खुशी ढूंढना, दूसरों की खुशी में शामिल होना। तो ये क्या कर रहा है कि आपके अंदर बैलेंस नहीं होने दे रहा चीज़ें, लूप ऑफ सीरियसनेस भी है और बायफोर का साइन भी है। तो इस कंडीशन में एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि आपका जो हार्ट लाइन है वो स्ट्रेट है और माइंड लाइन भी स्ट्रेट है। जितना ज़्यादा आप अपने काम को तवज्जो देंगे उतना आपका लाइफ बैलेंस होता जाएगा। जितना ज़्यादा over thinking, negative thinking, unnecessary stresses या वरीज से दूर रहेंगे उतना लाइफ जो है स्टेबल होता जाएगा। यहाँ पर जब भी बायफोर का साइन होता है अपने बात को सही ढंग से समझा पाते हैं, कह पाते हैं। हेल्थ के रिगार्डिंग आपको इशू बेसिकली नहीं है क्योंकि हार्ट लाइन की स्थिति बहुत बढ़िया है आपके हथेली में। आपका जो लाइफ रहा, ये देखिए प्योर आइलैंड का फॉर्मेशन है और ये अवेलेबल है यहाँ पर आपको 16 के एज से लेकर के अराउंड यहाँ पर उम्र आपका हो जाएगा तकरीबन 26, यानी तकरीबन 10 साल का पीरियड। जब भी ऐसे आइलैंड का साइन होता है तो उस कंडीशन में मन मुताबिक काम नहीं हो पाता, प्लानिंग सफल नहीं हो पाता, ऐसा लगता है लाइफ एक तरीके से स्टक सी हो गई है क्योंकि दूसरे के अनुसार चलना पड़ता है। तो आइलैंड का साइन स्ट्रेस का कारक हो जाता है और लाइफ को बांधे रखता है। मतलब एक ही तरह का रूटीन होता है, बहुत कोई ड्रास्टिक चेंजेस नहीं होता। हालांकि इन सब के बावजूद आपकी लाइफ लाइन ने बहुत कोशिशें की आ, अपने आप को पॉजिटिव करने की, क्योंकि इतनी ज़्यादा चेंजेस होना लग्जरीज, कंफर्ट या स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बढ़ाता है, बट इसमें माइंड लाइन इन्वॉल्व हो गया तो मेंटली स्ट्रेसफुल ये पीरियड आपका दिखाई दे रहा है। और अभी लास्ट स्ट्रेस है क्योंकि अभी आ, हल्की सी जो है यहाँ पर स्ट्रेस लाइन काट के गई है अराउंड थर्टी फोर तक में, तो बस थोड़ा सा स्ट्रेस और रह सकता है। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा आपको कि आप किसी भी तरह के स्ट्रेस, प्लानिंग या अननेसेसरीली थॉट में ना पड़ें, क्योंकि ये मंगल की रेखा जब भी हार्ट लाइन से कनेक्ट हो जाती है तो स्ट्रेस के कारण हेल्थ इशू दे देती है। तो वो चीज़ ना हो तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। इसके बाद माइंड लाइन में कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, माइंड लाइन एकदम स्ट्रेट चल रहा है। तो जितना माइंड लाइन स्टेबल या स्ट्रेट चलता है उतना व्यक्ति के लाइफ में पीस या हैप्पीनेस आता है। ऐसा नहीं है कि पहले नहीं आया लाइफ में पीस हैप्पीनेस आ चुका है आपकी लाइफ में। अराउंड मेंटली लेवल पे देखें तो around twenty five six twenty five से लेकर ट्वेंटी एट तक मेंटल पीस था। थर्टी की जैसी टच हुआ वैसे ही स्ट्रेस बढ़ना शुरू हुआ और अभी मंगल की रेखा है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसका भी सजेशन व्हाट्सएप पर आपको दे दिया जाएगा। यहाँ पर माइंड लाइन का फॉर्मेशन ठीक है, एकदम से डिक्लाइन होना यानी डीप थिंकिंग, एनालिटिकल पर्सनालिटी में डेवलपमेंट, ऑब्जर्वेशन कैपेसिटीज़ को इंक्रीज कर देता है। तो ये माइंड लाइन जो है थोड़ा रिसर्च में, एनालिसिस में, एक प्रकार से डीप थिंकिंग में, इसके अलावा अपने खुद की कल्पनाओं में रहना, day dreaming type of nature personality होना, क्रिएटिविटी में इंक्रीजमेंट होना, ये सारे कॉम्बिनेशन आगे चल के होगा। तो ये साफ साफ दर्शा रहा है कि यस, स्टडी आपकी आगे होगी। सनलाइन का फॉर्मेशन भी जब लंबाई में बढ़ने लगता है, जैसे कि यहाँ पर ये सनलाइन है आपका सेपरेट ये रेखा, तो ये पावर पोजीशन अथॉरिटी को बढ़ा देता है। तो वही कॉम्बिनेशन दिखा रहा है थर्टी फाइव से कि पोजीशन बढ़ेगी आपकी। मरकरी लाइन स्किल्स को डेवलप करता है और जब ये शुक्र से कनेक्टेड हो जाए तो पार्टनर बहुत अच्छा जो है सपोर्ट करते हैं करियर में, या फाइनेंस जो है बहुत सुधरता है पार्टनर के आने के बाद, यानी और अच्छा हो जाएगा। ट्रायंगल जैसा साइन चंद्र से रिलेटेड हो तो फॉरेन लैंड पे खुद का ज़मीन होना या प्रॉपर्टी होना कंफर्म होता है। आउटर मार्स से रेखा निकलती है तो ये इसे पूर्व पुण्य रेखा कहते हैं। इस जन्म में बहुत लोग अपना हिसाब किताब लेने या देने आते हैं। आपके साथ ऐसा रहेगा कि आप जिससे एक्सपेक्ट करेंगे वहाँ से सपोर्ट कम आएगा, जहाँ एक्सपेक्टेशन नहीं है वहाँ से इमीडिएट सपोर्ट मिलेगा। ये पूर्व पुण्य रेखा कराती है। दूसरा, कोई भी चीज़ सरलता से नहीं मिलती, भले ही Luck line अच्छी है, सारे कॉम्बिनेशन अपनी जगह पे सुटेबल है, बट ये रेखा कंफर्म करती है कि आपके जीवन में हार्डवर्क आएगा और वो हार्डवर्क आपको गिफ्ट दे के जाएगा। क्या गिफ्ट देगा? आपको काबिल बना के जाएगा। जब भी आउटर मार्स पर आड़ी रेखा होती है तो ऐसे जातकों को गुस्सा एकदम से फूटता है, एकदम से बहुत शांत रहेंगे और एकदम से बर्स्ट होगी एनर्जी। इसीलिए ये कोर्ट कचहरी का मामला भी दे देता है। इसीलिए आपको अपने मंगल की एनर्जी ठीक करना ज़रूरी है। इसके अलावा लाइफ लाइन का फॉर्मेशन वैसे ठीक है, कोई इशू नहीं है। यहाँ पर फिश सिंबल का साइन अच्छा क्रिएट होता दिखाई भी पड़ रहा है। सडन गेन प्रोग्रेस या मोक्ष भी ये देता है। सपोर्टिव लाइन और एक्टिव हो रही है तो आगे चल के दूसरों का, अपनों का सपोर्ट अच्छा मिल पाएगा। बचपन में आपको हेल्थ इशू ज़्यादा रहा था, माइनर एक्सीडेंट भी रहे हैं, चोट का निशान सर के ऊपर रहेगा जब भी मंगल की ऐसी रेखा काट के जाती है तो। अंदरूनी मंगल की स्थिति को नॉर्मल ही कहेंगे, आउटर मार्स की स्थिति ठीक है। शुक्र आपका डेवलप्ड अच्छा है तो luxuries, fashion, beauty, interior designing, interest, knowledge ये अच्छा देता है। सीधी खड़ी रेखा अपॉर्चुनिटीज़ देती है ताकि लाइफ स्टाइल बेटर हो। आड़ी रेखा होना या मार्स के द्वारा दबना वीनस को डिस्टर्ब करता है, और वीनस अगर डिस्टर्ब हो गया तो उस कंडीशन में लव केयर अफेक्शन नहीं मिल पाता। तो इसीलिए स्ट्रेस वरीज से दूर रहना है बस, और कुछ करने की ज़रूरत नहीं इस वीनस के लिए। ये वीनस की स्थिति अच्छी है। केतु भी आपका अच्छा है, डॉग को फीड करते रहना। जितने भी साधु संत या फ़कीर टाइप के जो लोग होते हैं उनको डोनेशन देना। किसी भी प्रकार का डिज़ायर एम्बिशन आपका फुलफिल इमीडिएट करेगा या फिर जो बाउंडेशन या ब्लॉकेज है लाइफ में उसको कम करेगा।
चंद्र की स्थिति में ध्यान रखिएगा कि तिल जब होता है तो पानी से खतरा होता है, तो पानी वाले इलाकों में रहने से थोड़ा बचना या स्विमिंग करने जैसी चीज़ों से बचना अनिवार्य है। यहाँ पर आड़ी रेखा बहुत ज़्यादा थॉट्स प्रोसेस जब क्रिएट होता है, बहुत ज़्यादा मन जब विचलित होता है, रेस्टलेसनेस होता है तो आता है। कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसका जो सजेशन है या रेमेडी है सिंपल एज that आपको व्हाट्सएप पर सजेस्ट कर दिया जाएगा। मनी ट्रायंगल का फॉर्मेशन कंप्लीटेड है, पैसा अच्छा आएगा, प्रॉस्पेरिटी एंड प्रॉपर्टी 35 के एज से बढ़ेगी। लेफ्ट Hand में भी अगर हम देखें तो यहाँ पर भी हम पाएंगे कि इधर भी एक आइलैंड का तकरीबन फॉर्मेशन डेवलप्ड है, बट अच्छी बात क्या हो गई कि लाइफ लाइन जो है इधर से पॉजिटिवली चेंज होती रही, तो लाइफ और जो है आपका पॉजिटिव चेंज होगा और फॉरेन कनेक्शन 100% है। जब लेफ्ट Hand में सेल्फ मेड Luck line होती है जो सैटर्न तक पहुंचे, तो ऐसे जातक अंतिम सांस तक अपनी इच्छाओं की पूर्ति करते रहते हैं, अंतिम सांस तक अपनी इच्छा को पूर्ण करने के प्रयत्न करते रहते हैं। इसीलिए ऐसे जातकों का भाग्य ये खुद लिखने वाले होते हैं। तो आपको किसी के सजेशन, एडवाइस, गाइडेंस लेने की ज़रूरत है ही नहीं। आपको सिर्फ खुद पे बिलीव करने की ज़रूरत है, खुद पर काम करने की ज़रूरत है और एक प्रकार से ऑब्जर्वेशन करने की ज़रूरत है। आज से 5 या 10 साल जैसे बड़े प्लानिंग करने की ज़रूरत है, क्योंकि शॉर्ट फिंगर जब होती है तो प्लानिंग बड़े, गोल्स बड़े नहीं हो पाते। और आड़ी रेखाएं जो है आपके जो है moon के ऊपर ज़्यादा है, तो मदर से कनेक्शन, अटैचमेंट या बॉन्डिंग में ये इशू देता है। बात बात में कहीं ना कहीं मनमुटाव या अंडरस्टैंडिंग बॉन्डिंग में ट्रबल ये क्रिएट करता है। तो इसीलिए यहाँ पर पेंडिंग कर्म दिखाई दे रहा है मदर से, फॉरेन लैंड से। तो मदर को जितना हो सके सपोर्ट करिए, उनकी सेवा करिए या बहसबाजी जैसी चीज़ों से दूर रहें। आपका चंद्र अच्छा होगा, मन को ये साफ कर देगा या मन को शांत कर देगा। शुक्र के लिए सिर्फ इतना है करना है कि जजमेंटल नहीं होना है किसी भी चीज़ के लिए, बहुत परफेक्शन नहीं ढूंढना है, पार्टनर बहुत झटके में आपको मिल जाएंगे। बाकी सारे कॉम्बिनेशन अपने जगह पे परफेक्ट है। बायफोर्क का साइन सैटर्न पर अच्छा माना जाता है क्योंकि यह यहाँ पर पैसा या अपॉर्चुनिटीज़ दोनों बहुत अच्छी देता है। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। मरकरी की फिंगर इधर बहुत डेवलप्ड है, डिस्टेंस में है, तो आप सुन सबकी लेते हैं, अंततः करते अपने मन की हैं। अपने नॉलेज को हमेशा बढ़ाते रहिएगा, रीडिंग, एनालिसिस, ऑब्जर्वेशन पे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, ये आपको परफेक्शन की तरफ ले जाएगा। तो आशा करता हूँ आपके सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।